अकाउंट ओपन होने के बाद आपको कोटक मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को कैसे इस्तेमाल करना है, इसका प्रोसेस आपको इसी वीडियो में देखने को मिलेगा। कोटक में अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आप खुलवा सकते हैं, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप क्लिक करके अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं। और कोटक में आपको पिन कोड जो प्रॉब्लम आती है, पिन कोड वाली समस्या कि आपकी जो एरिया में सर्विस अवेलेबल नहीं है, उसका भी सोल्यूशन मैंने आपको अपने एक वीडियो में बताया हुआ है, तो उस पर जाकर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कोटक मोबाइल एप्लीकेशन को पहला यहाँ पर इंस्टॉल करके इसको हम ओपन करेंगे। तो ओपन करने के लिए ओपन पर हमने क्लिक किया। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने कुछ परमिशन आपसे मांगेगा, तो आप परमिशन यहाँ पर दे देंगे इसको, जो भी परमिशन आपसे माँगता है इसको आप परमिशन दे देंगे। यहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, नोट ए कोटक कस्टमर सबसे पहला तो, और दूसरा है एग्जिस्टिंग कस्टमर। तो हमें दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है क्योंकि हमारा अकाउंट ओपन हो चुका है कोटक में, तो हमें दूसरे वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है एग्जिस्टिंग कस्टमर। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। लॉगिन पर क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए आपके जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है आपके बैंक अकाउंट में, वहाँ पर उस पर मैसेज भेजेगा, उसको वेरीफाई करेगा। तो हम यहाँ पर yes yes send secure SMS now पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद ये आपके सिम को जो है वेरीफाई करेगा और यहाँ पर देखिए फिर से परमिशन मांगेगा मैसेज की। अब यहाँ पर से आपको अपना सिम सेलेक्ट कर लेना है कि कौन सा सिम आपका आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर है। तो हमारा दूसरा सिम है, दूसरे सिम पर हमने क्लिक कर दिया, ओके करिए, ओके करेंगे यहाँ पर। अब देखिए वेरीफाई करेगा अपने आपके सिम को और आपकी डिवाइस को। तो वेरिफिकेशन इसने कर लिया है डिवाइस को और आपके सिम का कि आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक खाते में रजिस्टर है। उसके बाद में आपको एसएमएस सेंड कर दिया गया है, इसने ओ टी पी जो है ऑटोमेटिक यहाँ पर ले लिया है। अब आपको यहाँ पर देखिए एम पिन क्रिएट करना है, गो it पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर देखिए आपको सी आर एन नंबर डालना है और उसके बाद में आपको सिक्स डिजिट का एम पिन क्रिएट कर लेना है। अगर आपको एम पिन का नहीं पता है तो आप यहाँ से एम पिन को फॉरगेट भी कर सकते हैं, नीचे ऑप्शन दिया गया है फॉरगेट एम पिन, तो वहाँ से फॉरगेट पर क्लिक करके एम पिन को आप फॉरगेट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपको अपनी एक इमेज भी अपलोड कर देनी चाहिए, आप कोई भी इमेज अपनी अपलोड यहाँ पर कर सकते हैं। तो गैलरी से कोई फ़ोटो ले लेंगे अपने यहाँ पर, अपना फ़ोटो अपलोड कर देंगे। यहाँ पर परमिशन मांगेंगे तो अलाउ पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे आप एम पिन क्रिएट कर लेंगे तो आपसे आपके फिंगरप्रिंट की डिवाइस को आपके एप्लीकेशन में रजिस्टर करने के लिए बोलेगा, तो इसको आप यस पर क्लिक कर देंगे और फिंगरप्रिंट लगाएंगे और उसके बाद में नेक्स्ट प्रोसेस आप करेंगे। तो यहाँ पर देखिए टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। अब आपका फिंगरप्रिंट भी आपके एप्लीकेशन के साथ अटैच हो चुका है। अब यहाँ से आप इसको या तो एम पिन से या अपने फिंगरप्रिंट से ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका जो एप्लीकेशन है वो रजिस्टर हो चुकी है। अब यहाँ से आप इसकी टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेंगे और उसके बाद में आपके जो कोटक एप्लीकेशन है उसमें क्या क्या सर्विसेज दी गई हैं वो सभी आपके सामने आ जाएंगी। तो यहाँ से आप इस टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ से आपके सामने सभी account overview, account activity statement और कोटक 811, यहाँ पर देखिए आपका पे और कॉन्टैक्ट है, loan and credit cards offer दिए गए हैं। यहाँ पर व्यू बैलेंस पर क्लिक करके बैलेंस देख सकते हैं ऊपर, और यहाँ पर आप नीचे और भी बहुत सारी सर्विस इसमें दी गई हैं।
यहाँ पर देखेंगे वन व्यू है, एक्टिव मनी है और सी मोर पर क्लिक करके और ऑप्शन आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से कोटक एप्लीकेशन को आप जो है रजिस्टर्ड कर लेंगे अकाउंट ओपन करने के बाद। ये प्रोसेस आपको तब करना है जब आपका अकाउंट ओपन हो जाता है कोटक महिंद्रा बैंक में। तो अकाउंट ओपन करने के लिए आपको जो है ऑनलाइन ही वीडियो केवाईसी के माध्यम से अकाउंट ओपन आप कर सकते हैं, जिसमें आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और आपको एक पैन कार्ड, आधार कार्ड और प्लान पेपर लेकर बैठना होगा। ऑनलाइन वीडियो केवाईसी हो जाती है और एक से दो दिन के अंदर अंदर आपका अकाउंट जो है ओपन हो जा हो जाता है केवाईसी पूरी होने के बाद में। तो यहाँ पर देखिए बैलेंस ट्रांसफ़र है, माइलस्टोन है, स्कैन एनी क्यूआर कोड है, बहुत सारी सर्विसेज इसमें दी गई हैं। फिर कभी इस बारे में हम बात करेंगे कि इस ऐप के माध्यम से आप क्या क्या सर्विस को जो है अप्लाई कर सकते हैं, किन किन का आप बेनिफिट ले सकते हैं। तो अब की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, बाकी बात फिर किसी वीडियो में करेंगे। और वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर आपको कोटक में कोई अकाउंट ओपन करने में समस्या आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.